Hello everyone, welcome back to your own channel study world of Vidya. और आज मैं आप लोगों के लिए जो मध्य प्रदेश जेल प्रहरी का एग्ज़ाम हुआ है 24 दिसंबर को, उसके फ़र्स्ट शिफ्ट का एनालिसिस लेकर आई हूँ। यहाँ पर हम लोग सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आप लोगों के किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस बने हैं। तो यहाँ पर जो करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस आए थे वो आठ से नौ आए थे और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर महोत्सव से आए थे। महोत्सव से आप लोगों के दो से तीन क्वेश्चन बने थे। यहाँ जब हम लोग बात करें इंग्लिश में, तो इंग्लिश में जो नॉर्मल टॉपिक होते हैं नाउन प्रोनाउन वो तो थे ही, उसके साथ साथ क्वेश्चन टैग भी आए थे और सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से भी क्वेश्चन बने थे और यहाँ ईडियम फ्रेज भी आए थे। अब यहाँ पर हम लोग क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। जो पहला क्वेश्चन था वो था सांची का स्तूप किसने बनवाया था, और ये क्वेश्चन आप लोगों का रिपीटेड क्वेश्चन है, ये पहले भी एग्जाम में आ चुका है। तो सांची का महान मुख्य स्तूप मूलतः सम्राट अशोक महान ने तीसरी सदी ईसा पूर्व में बनवाया था। तो ये जो सांची का स्तूप है ये किसने बनवाया था? तो सम्राट अशोक ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था ये जो पुनर्जीवन अभियान है इसमें कितनी नदियों को जोड़ा गया है? तो इसमें 40 नदियों को जोड़ा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि भारत का सबसे लंबा समुद्री तट कौन सा है? तो चेन्नई में मरीना बीच भारत में सबसे लंबा समुद्र तट है और बंगाल की खाड़ी के कोरोमंडल तट के किनारे लगभग 12 किलोमीटर तक फैला यह दुनिया के सबसे लंबे शहरी समुद्र तटों में से एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि माता टीला बांध कहाँ पर बनाया गया था? तो इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो यह भारत की एक प्रमुख नदी घाटी परियोजना है और बेतवा नदी पर बने माता टीला बांध का निर्माण उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में मध्य प्रदेश सरकार की सहायता से किया गया था और देवगढ़ से तिरानवे किलोमीटर की दूरी पर स्थित यह जगह लगभग 20 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैली हुई है। कब बनवाया गया था? तो उन्नीस सौ अट्ठावन में। और किस राज्य में बनवाया गया था? तो ये मध्य प्रदेश राज्य की सरकार के द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि भारत का सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? तो ये क्वेश्चन आप लोगों का रिपीटेड है, ये क्वेश्चन शायद कल या फिर परसों आ चुका है। तो इंदौर भारत का सबसे स्वच्छ शहर है और यह लगातार चौथे साल भारत का सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि संस्कृत महोत्सव कब मनाया गया है, तो इसके बारे में हम डिटेल में जान लेते हैं। तो संस्कृत महोत्सव 14 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक मनाया गया है, एक सप्ताह। और राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव के दसवें संस्करण का उद्घाटन मध्य प्रदेश के राज्यपाल श्री लालजी टंडन द्वारा किया गया था। ये कौन सा संस्करण था? तो ये दसवां संस्करण था। और इसका उद्घाटन किसने किया था? तो मध्य प्रदेश के राज्यपाल लालजी टंडन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि आदि महोत्सव कब मनाया गया था? तो ये जो आदि महोत्सव है यह 16 से 30 नवंबर तक मनाया गया था। और गृह मंत्री श्री अमित शाह ने दिल्ली हाट में राष्ट्रीय जनजातीय उत्सव आदि महोत्सव 2019 का उद्घाटन किया था। और इस महोत्सव की जो थीम थी वो क्या थी? वो थी जनजातीय संस्कृति, शिल्प, पाक कला और व्यापार की भावना का समारोह। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था यहाँ पर, ये दोनों क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन था जो मैं आप लोगों को आगे बता चुकी थी कि सबसे बड़ा समुद्री तट कौन सा है भारत का या फिर विश्व का सबसे बड़ा समुद्र कौन सा है, ये आया था। तो मैं यहाँ पर दोनों बता देती हूँ, आप लोग एक बार कंफर्म कर दीजिएगा कि एग्जैक्ट क्या था। तो विश्व का सबसे विशाल महासागर प्रशांत महासागर है। यहाँ मेरे पास इतने ही क्वेश्चंस आए थे। अगर आप लोगों को और पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप लोग बता सकते हैं कि एग्जैक्ट और क्वेश्चंस क्या आए थे। Thanks for watching the video.